जय माता दी दोस्तों, नए वर्ष 2024 का दूसरा दिन मंगलवार का दिन सिंह राशि के लोगों के लिए बहुत कुछ हासिल करने की क्षमता देने वाला है। आपके रास्ते में आने वाले हर मौकों को आपको दबोचने का मौका देने वाला है। तो आज का ये दिन 2 जनवरी 2024 दिन मंगलवार, भगवान हनुमान का दिन, बजरंग बली का दिन आपके लिए कैसा रहेगा, चलिए विस्तार से जानते हैं। तो सबसे पहले तो चैनल पर पहली बार आए हैं ना, तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं चैनल के साथ। अब देखिए यहाँ 2 जनवरी नए वर्ष शुरू हो चुका है, 2 जनवरी का दिन आ गया है और ये 2 जनवरी पहला मंगलवार होगा जो कि बजरंग बली का दिन है और बजरंग बली कलयुग के देवता कहे जाते हैं। इस दिन कई ग्रह ऐसे हैं जो आपके फेवर में रहेंगे, कई ऐसे योग हैं जो आपके फेवर में रहेंगे, क्योंकि त्रिपुष्कर योग बना है, बुध मार्गी हो चुके हैं, जो गुरु है पहले से मार्गी थे। तो यहाँ ये दिन आपके लिए बहुत अधिक फायदेमंद साबित होगा। आपको किसी पुरानी बीमारी से बहुत अधिक आराम मिलने वाला है। जिन बीमारियों से आप जूझ रहे थे, जो परेशानी दे रही थी, उनमें राहत आपको देखने को मिलेगी। देखिए, हर एक व्यक्ति पैसे की अहमियत को अच्छे से जानता है, आप भी अच्छे से जानते हैं पैसे की अहमियत को। इसीलिए अगर आपने अब तक पैसे को बचाना शुरू नहीं किया है, धन को संचित करना नहीं शुरू किया है, तो आज से ही, इस नए वर्ष के पहले दिन से ही आपको शुरुआत करनी है, क्योंकि जिस धन को आप बचाएंगे वो आपके आगे आने वाले समय में बहुत काम आएगा। जब आप किसी बड़ी मुश्किल में फंसते हैं, उससे निकलने के लिए आपको धन की आवश्यकता होती है, तब आपको वो धन काम आएगा। तो देखिए, धैर्य ज़रूर आपको अपना बनाकर रखना है। धैर्य की कमी होती है, खर्चा बहुत जल्दी हो जाता है, समझ नहीं आता है, पैसा आया और खर्च हो गया। तो आपको संयम से काम लेना है, एक अच्छा बजट प्लान करना है और पैसे को इन्वेस्ट करना शुरू करना है, चाहे छोटे-छोटे को ही करें। ऐसा नहीं कि बड़े पैसे को ही, बड़े धन को ही, बड़े अमाउंट को ही आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, छोटा-छोटा इन्वेस्टमेंट भी आप कर सकते हैं, क्योंकि दुख कब आता है ये आपको नहीं पता, सुख कब आकर चला जाए ये आपको नहीं पता। आज का दिन आपके दोस्तों से मुलाकात होगी, कुछ ऐसे दोस्तों से मुलाकात होगी जो लंबे समय के बाद आपको मिलने वाले हैं, तो आपके दिल की धड़कनें भी बढ़ने वाली हैं। आप में से कुछ लोगों के पास बहुत कुछ हासिल करने की क्षमता है, क्योंकि ये तो शेर की राशि है, राजा की राशि है, इसलिए अपने रास्ते में आने वाले हर एक मौके को झट से दबोचने का प्रयास ज़रूर करना है। जो मौका मिले उसको झपट लें, क्योंकि ये मौका आज मिला है, कल मिले ना मिले ये नहीं पता। किसी भी वजह से आज आपको अपने ऑफिस से जल्दी छुट्टी मिल सकती है या फिर आप जल्दी घर आने की कोशिश कर सकते हैं, तो इसका आप फ़ायदा उठा सकते हैं। अपने परिवार के लोगों के साथ बैठकर आप अपने परिवार के साथ घूम सकते हैं।
दोस्तों के साथ भी, अपने जो आपके संतान है उनके साथ भी वक्त बिता सकते हैं। जीवन साथी के साथ आपकी जो बॉन्डिंग है वो आज बहुत अच्छी दिखाई दे रही है। और देखिए, जहाँ तक बात है स्वास्थ्य की, तो आपका स्वास्थ्य बड़ा उत्तम दिख रहा है। जब एक अच्छा स्वास्थ्य आपके पास हो और आपका फिट एकदम शरीर और मन से भी आप स्वस्थ हों, तो हर एक चीज़ फ़ायदेमंद दिखाई देती है, हर एक चीज़ में पॉजिटिव चीज़ें दिखाई देती हैं, वही चीज़ें आपके साथ होंगी। धन संपत्ति को लेकर आज आपके मन में बड़ी उथल पुथल रहेगी। आप इन चीज़ों की तरफ विचार करेंगे, कैसे आप ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं, कैसे आप आगे बढ़ सकते हैं, क्या रणनीति आप अपना सकते हैं, तो इन चीज़ों पर काम करें। व्यवसाय अगर आप करते हैं तो उनके लिए भी अच्छी डील्स मिल सकती हैं, कुछ ऐसे लोगों से मुलाकातें हो सकती हैं जहां आपको कुछ अलग करने का मौका मिले। वैवाहिक जीवन भी बहुत अच्छा दिख रहा है, प्रेम जीवन के मामले में भी चीज़ें अच्छी दिखाई दे रही हैं जो आपके लिए काफ़ी बेनिफिट देने वाली रहेंगी। एक ऐसा समय आपके पास होगा जिसमें आपके पास पैसा, सफलता, पहचान सब कुछ आपके पास होगा। और अगर आपके पास आज के दिन ये सारी चीज़ें हैं तो सिंह राशि के जातकों को हर एक चीज़ का आनंद लेना चाहिए, साथ ही उसको बढ़ाने के लिए भी काम करना चाहिए। और अपने करीबी लोगों को इस आनंद में ज़रूर शामिल करें, जो आपके कभी भी काम आए हैं उनको ज़रूर शामिल करें, क्योंकि आपको अपने जीवन में समृद्धि मिली है और इसे प्राप्त करने के लिए आपने बहुत मेहनत भी की है। तो इस मेहनत का जो सुख है उसको आप भी चखें और दूसरों को भी चखाएं। इस सुख को अपने परिवार के साथ साझा करें। आपको देखिए काम करने के लिए आगे बढ़ना है और बढ़ते जाना है। ये समय है इस सुखद समय का आनंद लेने के लिए, उपलब्धियों का भरपूर आनंद लेने के लिए, और निजी जीवन में भी आपको बहुत महत्वपूर्ण समय प्राप्त होगा। आज के दिन दोपहर एक बजे से तीन बजे के बीच में बहुत शुभ समय दिखाई दे रहा है जो आपके लिए बहुत अच्छा है। और देखिए यहाँ रेड कलर आपके लिए आज बहुत शुभ है। रेड कलर का आज आप उपयोग कर सकते हैं। ये आपके जीवन में सुख सौभाग्य को बढ़ाने वाला होगा। इस राशि के वो जातक जिनको अपने कामकाज को बढ़ाने का मौका नहीं मिल रहा है, जिनको आगे बढ़ने का मौका नहीं मिल रहा है, तो आज वो समय है जब आपको वो मौका मिलेगा, आगे बढ़ने का मौका। ये किसी की मदद से भी प्राप्त हो सकता है या फिर आप खुद से इन चीज़ों के ऊपर काम कर सकते हो। किसी भी तरह की विषम परिस्थिति क्यों ना हो, उस विषम परिस्थिति में भी आप बहुत आसानी से काम कर लेते हैं और आगे बढ़ सकते हैं। आप में वो काबिलियत है जो आपके अधिकारी आपसे चाहते हैं। समय के साथ आपको अपने करियर में उतनी वृद्धि ज़रूर होगी जितनी आप सोच सक, सोचते हैं। बस अपने अधिकारियों को प्रसन्न रखें, जो वो चाहते हैं उन कामों पर ज़्यादा ध्यान दें। आप पाएंगे कि जब आप ऐसे कंपनी में काम करते हैं और आपको वहाँ एक्स्ट्रा काम भी करना पड़ता है तो उसका आपको अलग से बेनिफिट भी देखने को मिलेगा। प्रोत्साहन भरे कामों से बिल्कुल भी नहीं घबराना है, बिल्कुल भी नहीं घबराना है। आमदनी के साथ साथ देखिए व्यक्ति की आवश्यकताएं भी बढ़ती हैं। आपकी आमदनी बढ़ेगी, आमदनी के साथ आपकी आवश्यकताएं भी बढ़ेंगी। आज आपके पास जितनी आमदनी है आप उससे खुश हैं, उसमें आप बहुत कुछ कर सकते हैं और बहुत कुछ कर भी रहे हैं। लेकिन जब इंसान के पास पैसा आता है तो उसको खर्च करने के नए नए आइडियाज़ भी आते हैं। तो आपको सबसे ज़्यादा खर्च करें लेकिन बचत की तरफ ज़्यादा ध्यान दें, चतुराई से काम करें। और जब ये चीज़ें आप अपने जीवन में आजमाएंगे तब आपको पता चलेगा कि जो आपने परिश्रम किया उसने कितना मेहनत करके जो आपको दिया है उसको आपने कितना संजो कर रखा है। ये दिन आपके साथी को ये बताने के लिए भी अच्छा दिन है कि आपके जीवन में उनका कितना महत्व है। ऐसा करने से आपका संबंध और अधिक गहरा होगा। और ये अगर आपने अभी तक उनको उपयुक्त समय नहीं दिया है तो ये समय है उनको उपयुक्त समय देने का। और ये मंगलवार का दिन है। मंगलवार का दिन हर संकट को दूर करने वाला दिन होता है। मैंने कहा ये कलयुग के देवता हैं और कलयुग के देवता हैं बजरंग बली के आ, पूजा पाठ के साथ इस दिन की आप शुरुआत करें। मंगलवार का दिन है और उनके लिए बूंदी का प्रसाद लें, उनको भोग लगाएं और उसके बाद सभी लोगों में उसको बांट सकते हैं। अगर आपके अंदर गुस्सा है, गुस्सा बहुत जल्दी जल्दी आ रहा है, तो आपको ज़रूर हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए। आप हनुमान चालीसा का प्रतिदिन पाठ कर सकते हैं। इससे आपके बने काम भी बिगड़ेंगे और मंगल दोष भी खत्म होगा और साथ में हनुमान जी का आशीर्वाद मिलेगा, तो सारी चीज़ें, हर संकट आपका दूर हो जाएगा। तो ऐसे इन कार्यों को आप कर सकते हैं। एक संकल्प लेकर कर सकते हैं। ग्यारह मंगलवार करें, इक्कीस मंगलवार करें हनुमान चालीसा का पाठ बहुत बेनिफिट देने वाला होता है, ये बहुत बेनिफिट देता है ये। आज का मौसम भी आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। बाहर निकलने का, काम या शिक्षा में नई चीज़ें तलाश तलाशना चाहते हैं तो संकोच ना करें। अभी ठंड का मौसम है, ठंड का मौसम रहेगा ही, लेकिन उसमें आलस को त्यागें और आगे बढ़ें, निकलें, अपनी रजाई से निकलें और आगे बढ़ें। आर्थिक रूप से स्थिति अच्छी है। कोई भी अगर ऐसी स्थिति आपके ऊपर आती है जहां आपको चिंता करनी होती है तो देखिए चिंता तो करें, लेकिन उस चिंता को दूर करने का प्रयास ज़्यादा करें। कैसे आप उस चिंता को दूर कर सकते हैं। मैं कहूँगी बहुत अच्छा दिन है ये। इस नए वर्ष की शुरुआत एक अच्छी सोच, एक नए बदलाव के साथ आप कर सकते हैं। और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।